क्या आपने भी एक बात नोट की है कि शेयर बाजार में सरकारी कंपनियों के शेयर में जबरदस्त तेजी बनी हुई है? इन कंपनियों के वैल्यूएशन को लेकर थोड़ी चिंता जरूर है, लेकिन मार्केट का ओवरऑल सेंटिमेंट पॉजिटिव है। मजबूत फंडामेंटल्स, बड़े ऑर्डर बुक और कंपनियों के बेहतर प्रदर्शन की वजह से सरकारी कंपनियों के शेयर शानदार रिटर्न दे रहे हैं। अगर आपको भी किसी PSU स्टॉक से मोटा मुनाफा हुआ है तो हमें कमेंट करके जरूर बताएं। दिलचस्प है कि शेयर बाजार के कुल मार्केट कैपिटलाइजेशन में सरकारी कंपनियों की हिस्सेदारी मई में 16% से ज्यादा हो गई है। यह आंकड़ा इसलिए अहम है क्योंकि ये पिछले सात साल में सबसे ज्यादा है। अक्टूबर 2020 में ये हिस्सेदारी 7.8% थी। हालांकि ये अब भी फरवरी 2009 के 29% पीक से कम है। पिछले एक डेढ़ सालों में सरकारी कंपनियों के शेयरों में जबरदस्त मजबूती आई है। एक ध्यान देने वाली बात यह भी है कि सरकारी कंपनियों के शेयरों को लेकर सेंटिमेंट भी बदला है। इस बारे में एक्सिस सिक्योरिटीज में फंडामेंटल और क्वांटिटेटिव रिसर्च के हेड नीरज चंदवार ने कहा कि एलआईसी की लिस्टिंग के बाद PSU स्टॉक्स को लेकर सेंटिमेंट बदला है। माना जा रहा है कि राजनीतिक स्थिरता और मौजूदा पॉलिसी जारी रहने से सरकारी कंपनियों का प्रदर्शन अच्छा रहेगा। उन्होंने कहा कि सरकारी कंपनियों की सेहत बेहतर हुई है, सरकार का दखल भी कामकाज में घटा है। इससे PSU स्टॉक्स में निवेश का भरोसा और बढ़ गया है। इस साल यानी 2024 में सरकारी कंपनियों का मार्केट कैप करीब 18 लाख करोड़ रुपए बढ़ा है। इससे ये 67.4 लाख करोड़ रुपए पहुंच गया है। हाल में कुछ सरकारी कंपनियों की लिस्टिंग का भी इस मार्केट कैपिटलाइजेशन में हाथ है। बीएसई PSU इंडेक्स में 35% उछाल आया है। ये इस दौरान सेंसेक्स और निफ्टी के रिटर्न से काफी ज्यादा है। एनालिस्ट्स का कहना है कि PSU स्टॉक में तेजी के पीछे उनके मजबूत फंडामेंटल्स का हाथ है। सरकारी कंपनियों के शेयरों का रिटर्न इतना शानदार रहा कि इनमें से कुछ मल्टी बैगर भी बने। एनालिस्ट का यह भी कहना है कि इन्वेस्टर्स फिलहाल सरकारी कंपनियों के वैल्यूएशन पर ध्यान नहीं दे रहे हैं। मार्केट एक्सपर्ट अमरीश बलिगा ने कहा कि इसकी कुछ वजहें भी हैं। कुछ स्टॉक्स और सेक्टर्स पर लंबे समय तक ध्यान नहीं गया है। उन्होंने कहा, चार साल पहले PSU स्टॉक्स यहां तक कि बैंकिंग और डिफेंस स्टॉक्स पर इन्वेस्टर्स ज्यादा गौर नहीं करते थे, लेकिन अब इनमें से कई मल्टी बैगर्स हो गए हैं। उनकी वैल्यूएशंस आसमान छू रही हैं। इसके चलते मार्केट में PSU स्टॉक्स का वेटेज भी बढ़ा है। इंडियन मार्केट्स में आई रैली में PSU स्टॉक्स का भी हाथ है। अगर आप भी इन सरकारी शेयरों में निवेश बनाकर रखना चाहते हैं तो इन बातों का ध्यान जरूर रखें। चंदवार ने PSU स्टॉक्स में निवेश करने में सेलेक्टिव अप्रोच अपनाने की सलाह दी है। उन्होंने कहा कि उन्हीं कंपनी के स्टॉक्स में निवेश करना ठीक है जिनकी अर्निंग्स को लेकर तस्वीर साफ है और ऑर्डर बुक लगातार बढ़ रही है। निवेशकों को यह देखना होगा कि प्रोजेक्ट पूरे करने में कंपनी का ट्रैक रिकॉर्ड कैसा है। डिफेंस सेक्टर में ऑर्डर बुक स्ट्रांग है, लेकिन इसके पूरे होने में कई साल लग जाते हैं। अगले तीन से चार साल में एग्जीक्यूशन एफिशिएंसी काफी मायने रखती है। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। मार्केट और बिजनेस की तमाम बड़ी खबरों के लिए जुड़े रहिए Moneycontrol Hindi के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज को लाइक करें और अब व्हाट्सएप चैनल के जरिए भी आप हमसे जुड़ सकते हैं। उसका लिंक आपको कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। तब तक के लिए धन्यवाद।